Hello everyone, welcome back to the channel, welcome back to the session of basic electrical and electronics. आज एक धमाकेदार, खुन्नस देख रहे हो ना, बिल्कुल धमाकेदार टॉपिक के साथ शुरू कर रहे हैं SINGLE PHASE TRANSFORMER की कहानी। आज है सेशन नंबर वन, बिल्कुल छोटा सा नन्ना मुन्ना सा इंट्रोडक्शन, जहां पे ट्रांसफार्मर दिखता कैसे है, कंस्ट्रक्शन क्या है, वो परफॉर्म कैसे करता है, वर्किंग प्रिंसिपल क्या है, क्यों काम में आता है, ये सारी चीजें हम लोग डिस्कस कर रहे होंगे। ये काफी सारी यूनिवर्सिटीज को ये चैप्टर बिल्कुल, ये मॉड्यूल बिल्कुल सेमेस्टर वन में होता है, जरूर इसको रेफर करिए और, और मोहब्बत वाली लाइक ठोकना ना भूलिए, प्यार से शेयर जरूर करना, क्योंकि सब जानते हो यार शेयरिंग इज केयरिंग, तो जरूर शेयर कर दीजिए और पकड़ पकड़ के सबसे सब्सक्राइब जरूर कराइएगा ताकि आप हमारे फैमिली के साथ जरूर जुड़ जावे। और व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम चैनल और इंस्टाग्राम हैंडल पे जरूर जाके फॉलो करिए, क्योंकि तभी जाके हम लोग बिल्कुल ज़्यादा कनेक्टेड रहेंगे। तो चलिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है लिंक, चलो मचाते हैं बिल्कुल SINGLE PHASE TRANSFORMER होता क्या है। देखिए, देखिए यहाँ पे हम लोग पहले हेडिंग डालेंगे SINGLE PHASE TRANSFORMER, ठीक है। थोड़ा सा डेफिनेशन भी मैं यहाँ पे लिखने वाला हूं सो that आपके पास इसका पूरा इंफॉर्मेशन बेसिक से ज्ञान हो जाएगा। अब क्या होता है देखिए, जो इंडक्टर होता है, है ना, ये वाला जो इंडक्टर होता है ये क्या करता है, इंड्यूस्ड करता है, है ना, इंड्यूस्ड करता है, ठीक है। इंड्यूस करेगा, जनरेट करेगा, ईएमएफ जनरेट तो हो गया, लेकिन यही ईएमएफ को एक जगह से दूसरे जगह पे ट्रांसफर करने का काम कौन करेगा, तो ये ट्रांसफार्मर करेगा। अब ये ट्रांसफार्मर ट्रांसफर करते समय एक तो इस ईएमएफ को इंक्रीज कर सकता है या इसको डिक्रीज कर सकता है। ओके ओके ओके, मतलब सर इंक्रीज हो गया तो बात अलग हो गई, डिक्रीज हो गया तो सर लॉस हो गया क्या? हाँ, इस सब के बारे में हमें इस पूरे चैप्टर के दौरान पढ़ना है। तो ट्रांसफार्मर पहले जान लीजिए, दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है step up transformer, step up transformer, ठीक है, स्टेप अप ट्रांसफार्मर, और दूसरा होता है step down transformer, step down transformer. Okay जी, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर क्या होता है स्टेप अप ट्रांसफार्मर और क्या होता है स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर? तो जब एक ट्रांसमीटर एंड होता है और जब एक रिसीवर एंड होता है, तो ट्रांसमीटर मतलब जहां से मैं भेज रहा हूं उधर सपोज एक मैं एक प्रैक्टिकल एग्जांपल ही लेना चाहता हूं। फॉर एग्जांपल 11 केवी से लेकर, मतलब एक जगह पे 11 केवी और 22 केवी, ठीक है, ये एक जगह पे है, ये जब ट्रांसफर करके जा रहा है दूसरे जगह पे तो यार ये इंक्रीज हो गया, ये हो गया इंक्रीज। इंक्रीज मतलब कितनी हद तक इंक्रीज हो गया, 220 केवी से लेकर 400 केवी तक ये इंक्रीज हो सकता है। केवी बोलेगा तो किलो वोल्ट, किलो बोलेगा तो टेन रेस टू थ्री, ठीक है। तो ये 11 केवी से लेकर 22 केवी से लेकर 220 या 400 केवी तक जा सकता है। तो इसको कहते हैं बिल्कुल step up transformer. Step up है ना, अप हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, that is called as a step up transformer. Step down मतलब क्या कि सर वहां पे डिक्रीज हो गया, लॉस हो गया, इसको कहते हैं स्टेप डाउन ट्रांसफॉर्मर, ठीक है जी। अब क्या होता है, यूजुअली जो, अ, स्टेशंस होते हैं ना, एनर्जी स्टेशंस होते हैं, वहां पे हम यूजुअली यूज करते हैं स्टेप अप ट्रांसफॉर्मर, क्योंकि जनरेट करेंगे 11 केवी का, ट्रांसफर करेंगे with the help of transformer का जो कंस्ट्रक्शन है उसका हेल्प लेके, उसका जो कोर है, उसकी जो कॉइल है, उसका हेल्प लेके हम इसको 220 केवी तक पहुंचा सकते हैं, 400 केवी तक इसको पहुंचा सकते हैं। तो this is what the benefit of the transformer. कि यार क्या होता है इस ट्रांसफॉर्मर, इसका डेफिनेशन मैं आपको क्लियर लिख के देना चाहता हूं, ठीक है। क्लियर, थोड़ा टाइम जाएगा लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। A transformer, a transformer is, is a static device, is a static, is a static device, device by, by means of, by means of, means of which, by means of which, which electric power, electric power, ठीक है, by means of which electric power from one circuit, from one circuit, one circuit to other, one circuit to other, to other can be, to other can be transferred, can be transferred, ठीक है, tra-, can be transferred without, ये इंपॉर्टेंट है, ये जो लास्ट वाला लिख रहा हूं, without, without change in, change in frequency, without change in frequency, इसको कहा जाता है ट्रांसफॉर्मर, ठीक है जी। अब ये ट्रांसफॉर्मर, ठीक है, ये सब कुछ तो चल जाता है, लेकिन ये ट्रांसफॉर्मर में होता क्या है, होता क्या है, फर्स्ट ऑफ ऑल यहां पे होता है two, two inductive, two inductive coils, ठीक है, टू इंडक्टिव कॉइल्स, ठीक है, जिसको आप कह सकते हो वाइंडिंग्स, वाइंडिंग्स, ठीक है। सेकंड चीज होती है कोर, है ना, कोर जो बोलता है ना, हाँ मतलब हार्ट होता है ना जैसे, वो ऐसे ही यहाँ पे होता है कोर, ठीक है। अभी ये वाइंडिंग्स में भी दो प्रकार होते हैं, एक प्राइमरी होता है, एक सेकेंडरी होता है। I will just tell you what is this. यहाँ पे होगा प्राइमरी वाइंडिंग एंड दूसरा होगा सेकेंडरी वाइंडिंग, ठीक है, पहला होगा प्राइमरी वाइंडिंग, दूसरा होगा सेकेंडरी वाइंडिंग, फिर होगा कोर, फिर होगा यहाँ पे वाइंडिंग्स और फिर यहाँ पे इनपुट, लोड, ये सब कुछ होने वाला है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इनपुट और फिर आउटपुट साइड पे होगा लोड। ठीक है, अब देखिए इसकी प्रैक्टिकल डायग्राम और ये दिखता कैसे वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। बिल्कुल बेहतरीन डायग्राम है, ये रही आपके सामने। देखिए this is what the transformer that we have to study. जो मैंने कोर बताया वो आपको यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है। देखो रेड कलर से मैंने मार्क किया, that is iron core. ये जो पूरा सेक्शन आपको दिखाई पड़ रहा है ये पूरा का पूरा क्या है, अपना आयरन कोर है। ठीक है, ये जो लाइंस आपको दिखाई पड़ रही है जिसको हम लोग डॉटेड लाइंस के तहत दिखा रहे हैं, that is called as a magnetic lines, क्योंकि यार यहाँ पे बिल्कुल मैग्नेट का सहारा लिया जाता है तभी जाके तो step up step, step down possible है। ठीक है, जो मैंने इनपुट बताया था that is what your AC supply, जिसको आप कह सकते हो इनपुट। ठीक है, और यहाँ पे लोड मतलब ये रहने वाला है आपका आउटपुट। आप इसको लोड कुछ भी लगा सकते हो, it doesn't matter. Primary coil मतलब जहाँ पे इनपुट लगाया जाता है that is called as a primary coil, और सेकेंडरी कॉइल मतलब जहाँ पे ये ईएमएफ या ये जो वोल्टेज है या जो अपना वोल्टेज का वैल्यू जो है ये इसको बिल्कुल हम लोग क्या कर सकते हैं, बिल्कुल मेजर कर सकते हैं। लोड जहां पे अटैच्ड होता है वहां पे होता है सेकेंडरी कॉइल। वीएस मतलब voltage across a secondary coil and VP मतलब voltage across a primary coil. ठीक है, so this is what overall transformer की डायग्राम, ठीक है, जो हमने यहाँ पे दिखाई हुई है। बिल्कुल इस TRANSFORMER की डायग्राम को हम लोग ढंग से पढ़ने वाले हैं। इसका एक रिप्रेजेंटेशन भी होता है, वो मैं आपको बताना चाहता हूं, that is symbol of transformer, symbol of transformer, symbol of transformer क्या होता है सिंबल ऑफ TRANSFORMER, देखिए दिखता कैसे है, यहां पे हम आपको बताना चाहते हैं। ये होगी एक कॉइल, इसको इस प्रकार से हमने दिखा दिया। यहाँ पे होगा बिल्कुल मैग्नेटिक लाइंस, यहाँ पे होगी एक और कॉइल, इसको इस प्रकार से ऐसे दिखाया हुआ है। ठीक है जी, तो इसको हम कह सकते हैं प्राइमरी, सेकेंडरी। ओके, यहाँ पे वोल्टेज रहेगा V1, यहाँ पे वोल्टेज रहेगा V2, यहाँ से करंट जाएगा I2, यहाँ से करंट जाएगा I1। ठीक है, इसको नाम दे देंगे। ठीक है, तो ये एक्चुअल सिंबल है, इसमें अभी मैं नाम दे रहा हूँ मैग्नेटिक, मैग्नेटिक लाइंस। ठीक है, ये प्राइमरी होगा, प्राइमरी, और ये होगा सेकेंडरी।
ठीक है, ऑब्वियसली ये कॉइल्स होंगे, this is what the coil, primary coil and the secondary coil. जो V1 V2 बोला है तो यहाँ पे होगा आपका लोड, यहाँ पे होगा इनपुट, ठीक है जी। So this is what the symbol of a transformer. दिखने में बेहतरीन है, छोटा है, नन्ना मुन्ना सा है, बड़ा मजा आएगा इसको पढ़ने में। अब ये इंट्रोडक्शन सेशन में हम इतना ही पढ़ रहे होंगे, जाहिर सी बात है बेहद छोटा है लेकिन बहुत काम का है जनाब, बहुत काम का है, ठीक है जी। तो मैंने आज आपको क्या-क्या बताया कि यार ट्रांसफॉर्मर कितने टाइप के होते हैं, प्राइमरी एंड सेकेंडरी। ट्रांसफॉर्मर में क्या-क्या होता है, कॉइल होता है, कोर होता है, मैग्नेटिक लाइंस होती है, इनपुट होगा और लोड होगा। इतनी कहानी होगी। स्टेप अप स्टेप, स्टेप डाउन क्यों होता है, कैसे होता है, ये भी बताने वाला हूं। इसके बाद हमने उसकी डायग्राम को डिस्कस किया और फिर जाके हम देख रहे होंगे अभी इसका एक बेसिक इक्वेशन, ठीक है, बेसिक इक्वेशन, बेसिक इक्वेशन ये बहुत काम की चीज़ है बेसिक इक्वेशन, क्योंकि इसी को पकड़ के हमें जो नेक्स्ट सेशन है हमारा इसको पढ़ना होगा। तो देखिए बेसिक इक्वेशन में एक चीज़ आपको बिल्कुल नजर आएगी अकॉर्डिंग टू फैराडेज लॉ, क्योंकि यहाँ पे मैग्नेटिक फ्लक्स रहेगा तो according to, according to Faraday's law, Faraday's law यहाँ पे क्या मिल रहा होगा, देखिए E one is equal to minus of N one D phi upon D T, जिसको कहा जाता है विथ रिस्पेक्ट टू वोल्टेज। अभी देखिए फाई मतलब क्या है, फ्लक्स है विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, मतलब फ्लक्स जो है वो टाइम के अकॉर्डिंग, टाइम के तहत, टाइम के विथ रिस्पेक्ट टू चेंज होने वाला है, चेंज होने वाला है। ये माइनस क्यों आया, ये माइनस होता है because of, because of back EMF, back EMF, ठीक है जी। क्या होता है बैक ईएमएफ, बिल्कुल बताऊंगा नेक्स्ट सेशन में। एन वन होता है number of windings, number of windings, ये आपको समझना जरूरी है। ई वन मतलब EMF at primary coil, that is what E one. N one मतलब नंबर ऑफ टर्न्स आप बोल सकते हो, नंबर ऑफ वाइंडिंग्स, या इसको आप बोल सकते हो number of turns at primary, number of turns at primary, इसलिए एन वन बोला गया। फाई जो है, फ्लक्स जो है वो कहीं पे भी रहे सेम ही रहने वाला है, इसके लिए उसको D phi by D T कहा गया है। तो this is what a Faraday's law जो हम लोग ने ऑलरेडी मतलब इलेवन ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में पढ़ लिया है। बस इसी को पकड़ के हमें आगे जाके करना है EMF equation of the transformer. बेहद important question from the theoretical question paper point of view, तो जरूर अपने साथ बने रहिए। नेक्स्ट सेशन में हम लोग मिलेंगे इसके डेरिवेशन के साथ और इसके कुछ छोटे से न्यूमेरिकल के साथ। तब तक के लिए इस इंट्रोडक्शन सेशन में इतना काफी है। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में इतनी जोश, जुनून और ताकत के साथ। Bye bye, take care and thank you so much guys.